Hello everyone, welcome to Bright IQ. तो जैसा कि हम लोग पढ़ रहे हैं JSSC CGL में झारखंड से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को। आज का चैप्टर हमारा है झारखंड का ऐतिहासिक परिचय। ये आपका udhan book का chapter 4 है। इससे रिलेटेड हम लोग सारे बेसिक टॉपिक को MCQ को सॉल्व करेंगे, जो आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। पहला क्वेश्चन है आपका कि झारखंड राज्य का नाम झारखंड क्यों पड़ा। आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है पहाड़ियों की बहुलता के कारण, पत्थर की बहुलता के कारण, वन एवं झाड़ियों की बहुलता के कारण या फिर जनजातियों की बहुलता के कारण। गेस कीजिए इसका आंसर। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वन एवं झाड़ियों की बहुलता के कारण झारखंड का नाम झारखंड पड़ा। ठीक है, तो इसे आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड प्रदेश का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है विष्णु पुराण में, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, आईने अकबरी में, ऐतरेय ब्राह्मण में। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऐतरेय ब्राह्मण में झारखंड का सर्वप्रथम उल्लेख किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कब किया गया था? यहाँ पर तो है कहाँ किया गया था, अब है कब किया गया था। ऑप्शन में दिया हुआ है 11वीं शताब्दी में, 13वीं शताब्दी में, 7वीं शताब्दी में या फिर 10वीं शताब्दी में। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 13वीं शताब्दी में इसका सर्वप्रथम उल्लेख किया गया था। और उस समय का युग जो था उस युग को ताम्र युग के नाम से जाना जाता, जाता है। इसे भी आपको याद रखना है। बेसिकली अगर कभी पूछ दिया जाए कि जब झारखंड का सर्वप्रथम उल्लेख हुआ था तो उस समय किस युग का शुरुआत है, फिर कौन सा युग था, तो उसमें कौन सा युग था, ताम्र युग था। इसे आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। झारखंड का उल्लेख किस नाम से किया गया है? ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है कुकुट लाड के नाम से, किकाट नाम देशो अनार्थ के नाम से, मुरंड के नाम से या फिर झारखंड के नाम से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा किकाटा नाम देशो अनार्थ के नाम से जो है वो झारखंड का उल्लेख किया गया है। तो इसे आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस वेद में झारखंड को भारतीय नाम से संबोधित किया गया है, यानी कि झारखंड को भारतीय नाम दिया गया है। ऑप्शन में है ऋग्वेद में, अथर्ववेद में, सामवेद में या फिर यजुर्वेद में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अथर्ववेद में जो है वो झारखंड को भारतीय नाम से संबोधित किया गया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वैदिक साहित्य में झारखंड की जनजातियों के लिए निम्न में से किस शब्द का प्रयोग किया गया है? ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है क्षुद्र का, असुर, अश्वपृष्ठीय का या फिर अनाह का। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका असुर का। ये आपको याद रखना है ना, किसमें, वैदिक साहित्य में झारखंड की जनजाति को किस नाम से संबोधित किया गया है, फिर किस शब्द का प्रयोग किया गया, तो वो क्या हो जाएगा, असुर शब्द का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वेद में असुरों को लिंग पूजन या फिर शिशुनों का वेद कहा गया है? ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है ऋग्वेद में, अथर्ववेद में, सामवेद में या फिर यजुर्वेद में। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऋग्वेद में जो है वो वेदों में असुरों को लिंग पूजन या शीशनों का वेद कहा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका तुजुक ए जहांगीरी में झारखंड के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है। ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है खोखरा, झारखंड, छोटा नागपुर या फिर कुकुट का। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका खोखरा कि तुजुक ए जहांगीरी में झारखंड के लिए कौन सा शब्द प्रयोग किया गया है, तो वह है आपका खोखरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में झारखंड प्रदेश को संबोधित किया गया है, मतलब किस शब्द से संबोधित किया गया है। यहाँ पे क्या था तुजुक ए जहांगीरी में, यहाँ पे क्या है कौटिल्य के अर्थशास्त्र में। ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है खोखरा, झारखंड, छोटा नागपुर या फिर कुकुट। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कुकुट, यानी कि कौटिल्य में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, तो वह है आपका कुकुट नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस ग्रंथ में झारखंड का उल्लेख पुंड्र नाम से किया गया है। ऑप्शन है आपके पास वायु पुराण, ऐतरेय ब्राह्मण, विष्णु पुराण या फिर भागवत पुराण में। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऐतरेय ब्राह्मण में। ऐतरेय ब्राह्मण में झारखंड का उल्लेख जो है वो पुंड्र के नाम से किया गया है, इसे आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि टॅालमी ने झारखंड को किस नाम से संबोधित किया है। ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है झारखंड, कलिंग देश, खोखरा या फिर मुंडल के नाम से। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुंडल के नाम से, यानी कि टॅालमी ने झारखंड को जो है वो किस नाम से संबोधित किया है, मुंडल के नाम से। और कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कुकुट के नाम से, तुजुक ए जहांगीरी में खोखरा के नाम से। ये सारा टॉपिक आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वायु पुराण नामक ग्रंथ में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है। ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है मुरंड, पुंडरिक, मुंड या फिर पुंड से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मुरंड। वायु पुराण नामक ग्रंथ में झारखंड को जो है वो मुरंड के नाम से संबोधित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि विष्णु पुराण नामक ग्रंथ में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है। ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है खोखरा, मुंड, मुरंड या फिर पुंडरिक। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मुंड, यानी कि विष्णु पुराण में आपका झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया तो वो है मुंड के नाम से संबोधित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो है कि फहान द्वारा झारखंड का उल्लेख किस नाम से किया गया है। सारे नाम को ना आपको एक जगह जो मैं बता रही हूँ सारे नाम को एक लाइन से याद करना है। ये सारे नाम में से कोई ना कोई नाम आपका हंड्रेड परसेंट चांस है कि एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो सारे को अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। देखिए इसका ऑप्शन देखते हैं, जो है आपका कुकुट लाड, किक्कट प्रदेश, मुरुंड या फिर पुंडरिक। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कुकुट लाड, यानी कि फहान द्वारा झारखंड का उल्लेख जो है वो कुकुट लाड के नाम से किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भागवत पुराण में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है।
ऑप्शन में दिया हुआ है मुंड, किक्कट प्रदेश, मुरंड या फिर कालिंग देश। तो ये भी आपको याद रखना है। इसमें क्या हो जाएगा? इसमें किक्कट प्रदेश हो जाएगा। देखिए कंफ्यूजन पता है कहाँ पे होता है, ये कुकुट है ना और ये किक्कट, इसमें कंफ्यूजन होता है। लेकिन अगर आप याद रखोगे तो लगभग लगभग आपको याद रहेगा कि फहान द्वारा में कुकुट लाड का यूज किया जाता है, मतलब कुकुट लाड का प्रयोग किया गया है झारखंड का उल्लेख करने के लिए, और भागवत पुराण में किक्कट प्रदेश का उल्लेख किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। छोटा नागपुर नाम से झारखंड को निम्नलिखित में से किसके द्वारा संबोधित किया गया है? ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, समुद्रगुप्त के द्वारा, फहान के द्वारा या फिर हेनसांग के द्वारा। गेस कीजिए इसका आंसर। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ईस्ट इंडिया कंपनी का। छोटा नागपुर नाम से झारखंड को किसने संबोधित किया है? तो वह है ईस्ट इंडिया कंपनी ने संबोधित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि महाभारत में झारखंड के लिए निम्नलिखित में से कौन सा नाम प्रयुक्त किया गया है? ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है मुंड, मुरंड, अटावी या फिर पशु भूमि। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पशु भूमि। इसे आपको याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ना कि महाभारत में झारखंड के लिए निम्नलिखित में से कौन सा नाम प्रयुक्त किया गया, तो हो जाएगा आपका पशु भूमि का। ये क्वेश्चन ना आपका पिछले बार भी एग्जाम में आ चुका है, तो ये सारा क्वेश्चन जो है ना आप अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा। जितना भी आपको मैं नाम बताई हूँ ना कि झारखंड को किस किस नाम से संबोधित किया गया है, वो ये सारा क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए ये इसका पार्ट वन था। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग बचे हुए और भी क्वेश्चन है, उन सारे क्वेश्चन को स्टडी करेंगे। ये जितने भी टॉपिक है ना वो सारा आपका udhan book से लिया गया है, तो इन सारे क्वेश्चन को आप अच्छे से रिविजन कर लीजिएगा। क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम हो या फिर कुछ और भी टॉपिक हो जिसे आप कंप्लीट करवाना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, like share and subscribe Bright IQ.